नमस्ता दोस्तों वादे के मुताबिक तुरोताओं मैं रश्मी हादिर हूँ आपके लिए एक और नई बाते लेकर हमारे हिस्ट्रिय और मश्चे चैनल में आप सभी का स्वागत है मुगल सल्तनत में वारिस का फैसला तलवार से होने का चलन शाह जहां ने शुरू किया था लेकिन इस चलन का खामियाजा उनके बेटों को भुकतना पड़ा उत्तुरा धिकार के लडाई में औरंग जेब ने अपने तीनों भाईयों को मरवा कर सत्ता हतिया ली इनमें दारा का हश्र सबसे बुरा रहा सियासत की लडाई में औरंग जेब की कुरूरता के बारे में सब जानते हैं लेकिन आखिर था तो वो भी एक इनसान ही इसलिए जब उसने अपने भाई दारा का सर कटवा कर अपने पास मंगवाया तो उसका धैर भी जवाब दे गया और भाई का कटा सर लेकर वो फूट फूट कर रो पड़ा शाह जहां अपने चारों बेटे दाराशिको, शाह शुजा, औरंग जेब और मुराद बक्ष के आपस में टकराव से परिशान था बेटों के जगडे से परिशान शाह जहां ने चारों को चार सूबे सौब दिये दाराशिको को काबुल और मुलतान, शुजा को बंगाल, औरंग जेब को दक्षिन और मुराद बक्ष को गुजरात की सबता सौब कर सब को अलग-अलग कर दिया बाकी सारे भाई तो चले गए लेकिन दाराशिको अपने पिता शाह जहां के पास ही रह गया उसे उम्मीद थी कि बड़ा बेटा होने के नाते अपने पिता के बाद वही दिल्ली का बादशाह बनेगा शाह जहां और दाराशिको के सिंहासन आस-पास ही लगते थे शाह जहां जब बीमार पड़े तो दारा ही दिल्ली का दर्बार संभाल रहा था दाराशिको ने अपने किसी भी भाई को अपने पिता से मिलने नहीं किया दारा के भाई अपने पिता से मिलने के लिए दिल्ली चठाए जिसके बाद दारा शिकोह ने अपने ही भाईयों के खिलाफ जंग शिर दी शुजा के खिलाफ दारा ने अपने बेटे सुल्तान शिकोह को लड़ने भेजा और खुद औरंग जेब से लड़ने चला गया दाराशिको इतिहास की सबसे बड़ी सेना लेकर औरंगजेब से लड़ने गया था लेकिन दारा अपनी गलतियों और घमन की वज़े से जंग की जीती हुई बाजी हार गया दारा को हराने में उसके ही अपने विश्वास पात्र खलिलुल्लाह का हाथ था दाराशिको ने कभी उसे बुरी तरह से अपमानित किया था उसने दारा से जंग के मैदान में बदला चुकाया इतिहास कार बताते हैं कि दारा हाथी पर था और वो जंग जीत चुका था और अंजेब के पास गिंती के सैनिक रह गय थी उसी वक्त उसके एक विश्वास पात्र खलिलुल्लाह ने कहा हजरत सलामत आपको जीत मुबारक अब आप हाथी से उतर कर घोड़े पर वैठिये पता नहीं कब कोई तीर आपको आकर लग जाए अगर ऐसा हो गया तो हम कहीं के नहीं रहेंगे दारा शिकोः ने बिना सोचे बिना विचार किये हाथी से उतर कर घोड़े पर सवार हो गया उतर जैसे ही दारा हाथी से उतरा उसके सैनिकों के बीच दारा के मरने की अफवा फैल गई औरंग जेब ने इसका फाइदा उठाया अपने लिए खाना बना रहे थे तो औरंग जेब के एक गुलाम नजीर ने उसका सिर काट डाला उसके सिर को लेकर वो औरंग जेब के पास गया औरंग जेब ने दारा के सिर को थाली में रखवा कर बुलवाया और जब उसे भरोसा हो गया कि ये दारा शिको ही है तो वो फूट फूट कर रोने लगा और अंग जेब के आदेश पर उसके शव को हुमायू के मकबरे में तफनाया गया हांत दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी हिस्ट्रियर में श्रीक और नई पेश कर आप हमें जरूर बताए और हां हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भोले ताकि आपको प्रतिजिन नए नए अपडेट्स मिलते रहें कल तक के लिए मुझे इजादर दे धन्यवाद